Hi everyone and welcome to educaptain. So यार आज आपके साथ forty days strategy मैं CUET की शेयर करने वाला हूँ। टाइम टेबल डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डलवाने वाला हूँ। बट टाइम टेबल पे जाने से पहले आपको क्या क्या गलतियाँ नहीं करनी है और उस टाइम टेबल को कैसे पढ़ना है ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना। तो मेरे साथ वीडियो में बने रहिएगा, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए होने वाली है। सबसे पहली चीज़, क्या चालीस दिन के अंदर सिलेबस किया जा सकता है? So the answer is yes. आपका जो CUET का पेपर है वो नीट का या जेई का पेपर नहीं है जो कि बहुत ज़्यादा टाइम लेता तैयार होने के लिए। आप बहुत स्मार्ट अप्रोच से अगर चलोगे तो आप बहुत कम समय के अंदर पूरा पेपर क्रैक कर सकते हो। ये मैं किस बेसिस पे कह रहा हूँ, लास्ट ईयर हमारे टॉपर्स जो रहे हैं उन्होंने भी अपनी तैयारी विद इन एक से डेढ़ महीना या मैक्सिमम दो महीने के अंदर की है। तो येस, आराम से चीज़ें की जा सकती हैं। अब बात ये आती है कि हमें क्या क्या गलतियाँ नहीं करनी है। आप में से अभी मैं श्योरली कह सकता हूँ अस्सी परसेंट तक बच्चा वो होगा वो ये सोचता है कि मैं पहले सिलेबस पूरा करूँगा और फिर मैं उसके बाद अपने मॉक टेस्ट की तरफ जाऊँगा। ये इस अप्रोच से अगर आप डेढ़ महीने के अंदर चलते हो या चालीस दिन के अंदर चलते हो तो ये थोड़ी गलत अप्रोच होगी। हाँ, अगर यही अप्रोच आपके पास जो है वो चार महीने होते, पाँच महीने होते तो इस अप्रोच से आप चल सकते थे। अब यहाँ पे मैं उल्टी अप्रोच लगाने के लिए कहूँगा आपको, और वो उल्टी अप्रोच क्या होगी, आपको डे वन से ही मॉक टेस्ट लगाना है। मतलब कि हर तीन दिन के अंदर आपको मॉक टेस्ट लगाना है। होता क्या है यार, अगर आप अपने CUET के चीज़ों को उठा के देखोगे, अगर मैं आपके डोमेन की भी बात करता हूँ let's say, तो आपका अस्सी परसेंट तक सिलेबस वही है जो कि जस्ट अभी आपने कक्षा बारहवीं के अंदर पढ़ाई की है। बात सॉर्टेड है वाली। हाँ, कुछ बीस परसेंट एडिशनल चीज़ें हैं, वो जब आप मॉक टेस्ट लगाओगे तो आप इवैल्यूएट कर लोगे कि कहाँ अभी मुझे और टॉपिक्स पढ़ने हैं, या फिर सिलेबस के अंदर सिलेबस आपको कैसे डाउनलोड कर लेना है मेरे भाई। आप चले जाना यहाँ पे C U E T dot Samarth dot A C dot in, पहली वेबसाइट पे आ जाना। यहाँ पे सिलेबस वाला जो है, जो भी डोमेन आप देने वाले हो, अकाउंटेंसी का जो डोमेन है वो let's say accountancy का डोमेन हमने ले लिया। अब उसके अंदर इसको डाउनलोड करके ना इनके प्रिंट आउट निकलवा लेना बहुत ईजी है, और हाईलाइटर से इनको हाईलाइट कर देना जो जो टॉपिक्स आपने पढ़े हुए और जो टॉपिक्स आपने नहीं पढ़े हुए। क्योंकि इस साल CUET ने क्या किया है, आपके सी बी एस ई के क्लास ट्वेल्थ के टॉपिक्स तो है ही है, प्लस कुछ इलेवेंथ के टॉपिक्स भी आपके डाले हुए हैं, आई सी एस ई वाले बच्चों की भी मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, और कुछ एडिशनल टॉपिक्स भी यहाँ पे जो है वो डाले हुए हैं जो कि बच्चे यूजुअली नहीं पढ़ते। जैसे कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पे यहाँ पे accounting using D B M S, ठीक है, डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ये हमारा कॉमर्स का बच्चा जल्दी से नहीं पढ़ता। हाँ, I P में डी बी एम एस वगैरह आप लोग थोड़ा सा पढ़ लेते हो, बट मेजर बच्चा नहीं पढ़ता है। तो ये चीज़ें आपको थोड़ी सी एडिशनल पढ़नी है इसके अंदर, तो उन टॉपिक्स को हाईलाइट कर लेना और उन टॉपिक्स की तैयारी करना शुरू कर देना, ठीक है। Then उसके बाद हम चलते ज़रा वापस से, तो मॉक टेस्ट आपने दिया। मॉक टेस्ट यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो उसके बाद बना लेनी है आपको एक एरर नोटबुक। देखो आपके बाकी के जो आप नोट्स बना रहे हो वो बिल्कुल अलग है। एक एरर नोटबुक, पतली सी आपको नोटबुक बनानी है, उसके ऊपर लिख देना चाहे एरर नोटबुक। मॉक टेस्ट के अंदर वो क्वेश्चन जो कि आपने पहली बार देखा है, आपको उसके बारे में कोई आइडिया ही नहीं था, या फिर वो क्वेश्चन जिसने थोड़ा सा टाइम ज़्यादा ले लिया, उन क्वेश्चन को आप डेली बेसिस पे उस एरर नोटबुक के अंदर लिखना शुरू करोगे। उससे होगा क्या, मतलब हर तीन दिन के अंदर ये एक टास्क आपके पास आएगा। उससे होगा क्या, आपको ये पता चलता रहेगा कि कौन कौन से टॉपिक्स के अंदर मैं गलतियाँ कर रहा हूँ। Let's say आपने मॉक टेस्ट दिया, आपके ऐसे पच्चीस क्वेश्चन निकल के आ गए, आएंगे इनिशियल डेज के अंदर पच्चीस तीस क्वेश्चन, चालीस क्वेश्चन भी निकल के आ जाए, कोई दिक्कत नहीं है मेरे भाई इसके अंदर, ठीक है। आपने चालीस क्वेश्चन लिख दिए। अब उसके बाद <clears throat> मान लो अगर आपने जनरल टेस्ट का दिया था, जनरल टेस्ट के अंदर आपका टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का कोई क्वेश्चन नहीं बना है, तो उसी दिन टू एक्स पे यूट्यूब पे या कहीं पे उसकी कोई वीडियो देख लो कि टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस के अंदर चीज़ें क्या क्या मुझे पढ़नी होती है, फटाफट फटाफट उसको गो थ्रू करो और उस क्वेश्चन की अप्रोच देख लो। क्योंकि जब जब आप मॉक टेस्ट दोगे तो कंपनी भी आपको डिटेल्ड सॉल्यूशन जो उसका देती है, उस डिटेल्ड सॉल्यूशन के ऊपर आपको नज़र दौड़ानी है कि हाँ कंपनी ने किस अप्रोच से ये कंपनी चली है। बाकी आप educaptain के भी प्रीमियम फैमिली का पार्ट बन सकते हो भाई, हमारे बैच के अंदर आप इनरोल कर सकते हो, वहाँ पे मॉक टेस्ट आपको कायदे से मिल जाएंगे। हमारा एवेंजर बैच जो है वो लॉन्च हो चुका है, आप उसके अंदर अपनी सीट फिल कर सकते हो, आ सकते हो, प्रीमियम फैमिली का पार्ट बन सकते हो। Last year all India rank one भी educaptain ने ही निकाल के दिया था, इस साल भी पूरे दिल जी जान से मेहनत कर रहे हैं आपके पीछे। और सबसे मज़े की बात मैं आपको बता देता हूँ, हम आपको दे रहे हैं मनी बैक गारंटी। इंडिया के अंदर पहले ऐसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है भाई जो आपको मनी बैक गारंटी देता है। मतलब कि आप कोर्स के अंदर आओ, बहुत छाती ठोक के अपने क्वालिटी कंटेंट पे, अपने रिजल्ट पे इतना भरोसा रखते हैं मेरे भाई, खुलेआम कहते हैं आप आओ कोर्स के अंदर एनरोल करो, आपको चीज़ें पसंद नहीं आती है आप कायदे से अपने पैसे वापस रख सकते हो। क्योंकि हमें भी वो पैसा लेके कोई मतलब अच्छा नहीं लगता, क्योंकि हमें पता है यार वो हमारे माता जी पिताजी कैसे उस पैसे को अर्न करते हैं। तो आप जो एक एक रुपया हमें देते हो ना मेरे भाई, बहुत हिफाजत से, बहुत इज्जत करके वो क्वालिटी कंटेंट हम आपको लौटाते हैं, तभी हमारे रिजल्ट हर साल बोलता है और इस साल भी जी जान लगा देंगे। तो आपको बनानी है एरर नोटबुक, उसके अंदर वो क्वेश्चंस को लिखते रहना, उनको डेली बेसिस पे सॉल्व करते रहना, फिर उसके बाद डेली बेसिस पे उन क्वेश्चंस की तरफ नज़र दौड़ा ली। उससे होगा क्या, जो एरर्स है ना आपके, वो टाइम आते आते कम हो जाएंगे। क्योंकि होता क्या है यार, देखो जब हमारा एग्ज़ाम होता है ना, तो एग्ज़ाम वाले दिन हमारा ब्रेन अलग से परफॉर्म नहीं करता, जैसा हम इस ब्रेन को ट्रेन करते हैं डे वन से ही वैसा ही परफॉर्म करता है। तो डे वन से अगर आपने अपने एरर्स पे काम करना शुरू कर दिया तो वो एग्ज़ाम वाले दिन नहीं होंगे, ठीक है। तीसरा, उसके बाद आपको जो कॉन्सेप्ट लगता है कि यार ये कॉन्सेप्ट मेरे लिए नया है, कोई बात नहीं, हिचकिचाना नहीं है, उस कॉन्सेप्ट को कायदे से, चाहे भले एक के बदले दो दिन हमें लग जाए, उस कॉन्सेप्ट को हमें कायदे से सीख लेना जो आपको दिक्कत दे रहा है, ठीक है। Then उसके बाद डेली बेसिस पे आपको रिविजन्स करनी है। ये मैं एक आपको ऐसी स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ ना मेरे भाई, कोई नहीं बताएगा आपको, कोई भी पूरे यूट्यूब पे नहीं बताएगा, फालतू का बखान कर देंगे, फालतू की चीज़ें आगे आपके आके रख देंगे, ये क्वेश्चन वो क्वेश्चन कर लो, ये क्वेश्चन कर लो, वो क्वेश्चन कर लो, कुछ ही नहीं है मेरे भाई। स्ट्रेट फॉरवर्ड चीज़ें बता रहा हूँ, बहुत पहले ही चीज़ें बता रहा हूँ ताकि आपको भटकना ना पड़े। educaptain बहुत छाती ठोक के क्लियरली बात ये बोलता हूँ, educaptain एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो अपने स्टूडेंट को कभी भटकना नहीं देता, टू the point आके बात करता है, घुमा फिरा के एक ही बात को दस बार दस तरीके से बताने में कोई इंटरेस्ट नहीं है हमें, ठीक है। उसके बाद अगर मैं आपके सिलेबस की बात करूँ मेरे भाई, तो छोटी छोटी चीज़ें लिखी हुई उन्होंने, मैथ्स, रीजनिंग, जी के के अंदर ये छोटी छोटी चीज़ें आपके ऑफिशियल जो सिलेबस है उसके अंदर दी हुई है। बट जब आप उसको डिटेल्ड आके देखोगे ना तो भाई क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के अंदर ये सारी चीज़ें हैं, number system, L C M S F, percentage, profit and loss, ratio, proportion, average, mixture and alligation, C I S, time and work, time speed and distance, geometry, algebra, statistics, sequence and series, बहुत सी चीज़ें हैं। लॉजिकल रीजनिंग के अंदर आप देख सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लेना भाई, पढ़ाई कहीं से भी कर रहे हो, यूट्यूब पे भी आपको चैनल्स मिल जाएंगे, यूट्यूब पे पढ़ाई करनी कैसे भी पढ़ाई कर लो, कहीं कोई दिक्कत नहीं, पढ़ लेना बस, ये टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। Then उसके बाद लास्ट छः महीने के करंट अफेयर्स, अब ऐसा नहीं है कि करंट अफेयर्स आप डेली लेके बैठ गए, मैं बताऊंगा क्या क्या अवॉइड आपको मिस्टेक्स करनी है, ठीक है। इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर आप देख सकते हो भाई, आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, आपका ग्रामर वाला पोर्शन बहुत कायदे से करना है। Then उसके बाद आपका parajumbles, rearrangement of sentences जो होते हैं आपके, चूजिंग the correct word, मतलब आपकी प्रॉपर वोकैबलरी, ये सारी चीज़ें आपको करनी है, ठीक है। अब उसके बाद जो डूज एंड डोंट्स आपको करने हैं भाई, उसको बहुत बहुत ध्यान से समझ लेना। कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी पे एम्फोसाइज करना है आपको, मतलब ये है कि चार ऑप्शन देखकर ऐसा नहीं है कि आप उन आंसर्स को रटना ही शुरू कर गए, क्योंकि जब आपका सी बी टी मोड मतलब कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है, आपका C U E T computer based exam होता है, उसके अंदर आपके क्वेश्चन जो बनते हैं ना वो कॉन्सेप्चुअली बनते हैं मेरे भाई, ठीक है। तो अगर आप क्वेश्चन को रटोगे, देखो बहुत से डोमेन के हो सकते हैं कि आप डोमेन के चीज़ें रट लो, स्टेटमेंट्स वगैरह आप रट लो, वहाँ पे चीज़ें वर्क कर जाएंगी। बट जहाँ पे आप जनरल टेस्ट की बात कर रहे हो तो ऐसी जगह पे आप रट नहीं सकते, तो आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअली जो है क्लियर होना पड़ेगा चीज़ों के अंदर, तभी वहाँ पे आपके जो क्वेश्चंस जो है वो हैंडल हो पाएंगे, ठीक है। Then उसके बाद खुद को अभी से ना कंपेयर करना छोड़ देना कि हाय मेरा दोस्त तो जो है छः महीने से तैयारी कर रहा है सर, ये तो मेरे से बहुत आगे है, मेरी तैयारी कैसे होगी। भाई वो कितने भी आगे हो, उसने कितने भी मॉक टेस्ट दे दिए हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको वादा कर रहा हूँ, जो मैं आपको टाइम टेबल देने वाला ना, वो टाइम टेबल अगर आपने फॉलो कर लिया, अगले चालीस दिन के बाद उस आपके दोस्त का और आपका लेवल बराबर ही होगा। इनफैक्ट आपका लेवल एक दो लेवल ऊपर ही होगा, ये बात गारंटीड कर रहा हूँ मेरे भाई। बट बात यहाँ पे पता है क्या आती है, कंसिस्टेंसी की आती है मेरे भाई। आप मुझे चालीस दिन कंसिस्टेंसी होके जो है अपना दस बारह घंटे मुझे दे दो यार, पढ़ना पड़ेगा, मैं बहुत क्लियरली कह रहा हूँ भाई, चालीस दिन के अंदर CUET फोड़ना, दस बारह घंटे पढ़ाई करनी पड़ेगी। आपको लग रहा है कि सर अभी तो बोर्ड से ख़त्म हुए थे, इतना बड़ा प्रेशर ख़त्म हुआ है, ठीक है भाई, वो बोर्ड का प्रेशर अलग था, वो ठीक है, पर यहाँ पे CUET है और CUET के अंदर एंट्रेंस से पंद्रह लाख बच्चा पेपर देगा मेरे भाई, इस बात को समझ लेना। और सीट्स पता है आपको। तो खुद को कंपेयर करना छोड़ देना। आपका जो आज है ना वो आपके बीते हुए कल से बेहतर होना चाहिए। बस जो आपने पिछले दिन कॉन्सेप्ट सीखे हैं आज उससे एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट आपके सीखे होने चाहिए, एक्स्ट्रा कॉन्सेप्ट आपकी झोली के अंदर होने चाहिए। आपकी लड़ाई खुद से होनी चाहिए और किसी से नहीं होनी चाहिए। Then उसके बाद आगे चलते हैं, खुद को बस डेली बेसिस पे आपको एग्जामिन करना है, कहाँ आप लैक कर रहे हो, जो आपके जो भी असाइनमेंट्स, जो भी आप उन एरर नोटबुक के अंदर चीज़ें बना रहे हो, कहाँ लैक कर रहे हो, उसको बहुत बारीकी से आपको एग्जामिन करना है मेरे भाई। उसके बाद आपको सबसे अहम चीज़ जो आपका स्टडी मटेरियल है उसको बहुत लिमिटेड रखना है। एक बात हमेशा ध्यान रखना, दस बुक सॉल्व करके एंट्रेंसेस क्लियर नहीं होते हैं, एक बुक को दस बार सॉल्व करके आपके एंट्रेंसेस क्लियर होते हैं। और जो educaptain आपको बुक सेट देता है वो ऐसा बुक सेट है जिसके अंदर से एग्जैक्ट क्वेश्चंस जो है आपको पेपर में देखने तक को मिल जाते हैं। मॉक टेस्ट जो हम आपको देते हैं, पिछले साल बच्चों ने हमें आप आके बताया है कि सर एग्जैक्ट क्वेश्चंस हमें जो है मॉक टेस्ट के अंदर जो है वो मिलते हैं। तो भाई जो हम छाती ठोक के आपको कहते हैं ना कि भाई मनी बैक गारंटी, वो ऐसे ही नहीं कहते भाई, ये सारी चीज़ें हमारी टीम जो है दिन रात करती है, तब हम जो है ये सारी चीज़ें छाती ठोक के कह पाते हैं। अब उसके बाद coming to the time table, यहाँ पे अगर फोर्टी डेज़ की टाइम टेबल की मैं बात करूँ तो मेरे भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर इसका मैं लिंक डलवा रहा हूँ। आप देखोगे कि मैंने यहाँ पे कायदे से चार दिन जो है वो नंबर सिस्टम को दिए हुए हैं। बड़ा चैप्टर है, अच्छे से निपटाना। Then उसके बाद आपको L C M S F निपटाना है, परसेंटेज निपटाना है, प्रॉफिट, मतलब ये आप इस सीक्वेंस के अंदर निपटाते हुए चलना। कहीं से भी पढ़ो, अगर आप चाहते हो कि ये प्रॉपर टाइम टेबल जो फोर्टी डेज़ का educaptain आपको कंप्लीट करा दे, तो येस educaptain ये प्रॉपर चालीस दिन की स्ट्रैटेजी बहुत कायदे से कंप्लीट आपको करा रहा होगा। इंग्लिश के अंदर अगर आप कहीं पे भी पढ़ रहे हो भाई, तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ, डेली एक रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, एक cloze test, word power made easy का एक सेशन, ईडम एंड फ्रेजेस जो है आप करना, सिनोनिम एंटोनिम आप करना, पैराजम्बल, ये छः चीज़ें जो कि डेली बेसिस पे आपको प्रैक्टिस करनी है। उसके बाद अपना जो है ग्रामर वाले पोर्शन पे आ जाना। और अगर आप चैप्टर देखोगे तो दो दिन एक चैप्टर को ग्रामर वाले उसको दे देना, उससे ज़्यादा नहीं जाना। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अगर यहाँ पे आप नाउन पढ़ रहे हो इस दिन पे तो आप इन सारी चीज़ों की प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो। यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे ये चीज़ें जो है डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करनी है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन डेली बेसिस पे प्रैक्टिस करनी ही है। कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन कैसे सॉल्व की जाती है, वो मैं आपको बताऊंगा ज़रूर। Then उसके बाद अगर मैं आपकी जीके की बात करता हूँ तो जीके के अंदर मेरे भाई डेली करंट अफेयर्स देखने मत बैठ जाना, इतना यूपीएससी नहीं लिख रहे हो आप। वीकली करंट अफेयर्स देखने हैं, जो दस दिन के करंट अफेयर्स आते हैं, पंद्रह दिन के करंट अफेयर्स आते हैं, वो आपको देखने हैं। आपको अपने पेपर को समझना पड़ेगा, यूपीएससी नहीं लिख रहे हो आप, ठीक है। तो आपका जो पेपर है भाई, अर्नव सर चैनल पे जो है दस दिन के करंट अफेयर्स का कंपाइलेशन डालते हैं, पंद्रह दिन के करंट अफेयर्स का कंपाइलेशन डालते हैं, वो देखना है। डेली दो दो घंटे करंट अफेयर्स नहीं देखने हैं। आप जो एनर्जी लगा रहे हो और उससे जो आपको आउटपुट मिलने वाला है उस रेशियो को बैलेंस उसमें लगा लेना। ऐसे नहीं करंट अफेयर्स के अंदर चार घंटे बिता दिए, आना एक भी क्वेश्चन नहीं उसमें से। यहाँ पे आपको देखना है, इस बात को समझनी पड़ेगी। तो इस तरीके से आप जो अपना जीके का सिलेबस कंप्लीट करोगे। अगर मैं कॉमर्स डोमेन की बात करूँ तो देखो उसके जस्ट साथ में ही शीट है मेरे भाई कॉमर्स डोमेन का, आप प्रॉपर चालीस दिन के अंदर ही चीज़ें जो है इस तरीके से कवर कर सकते हो। अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज़ और इकोनॉमिक्स की सारी चीज़ें मैंने कवर कर दी है। I hope मेरे भाई बहुत टू the point बात करता हूँ, बहुत क्लियरली बात करता हूँ, आपको क्लैरिटी मिल गई होगी। स्टिल कोई डाउट होता है मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बता देना, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर ये मैं जो है शीट का लिंक डलवा रहा हूँ, इसको डाउनलोड कर लेना और इसकी तैयारी आप कहीं से भी करना चाहते हो कर लेना। बाकी educaptain के साथ अगर आप प्रीमियम फैमिली का पार्ट बनना चाहते हो तो एवेंजर बैच हमारा लॉन्च हो चुका है मेरे भाई, आके सीधा सीधा एनरोल कर लो, फोड़ेंगे CUET फिर से। मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye and take care.